Hello friends, welcome back to my channel Aadi cultural world. Kanha ji के सभी भक्तों को मेरी तरफ से राधे कृष्णा। मैं प्रार्थना करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ हों और खुश हों। देखिए आज हम laddu gopal जी के लिए ये बहुत ही खूबसूरत सी new design winter special dress बनाएंगे। आप देख सकते हैं इस ड्रेस का लुक कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। साथ में हमने इसका कलर कॉम्बिनेशन भी बहुत ही प्यारा रखा है। इस ड्रेस को बनाना जितना आसान है, कान्हा जी को पहनाना भी उतना ही आसान है। देखिए हमने सामने से जो स्लीव बनाई हुई है कान्हा जी की, इसमें हमें उनकी बाँह डालनी है और पीछे की तरफ से हमें यहाँ टिप टैप बटन बंद कर देना है और बीच में हमने ये डोरी लगाई है, इसको भी हमें बांध देना है। फिर देखिए ड्रेस का लुक कुछ इस तरीके से आ जाएगा। इस ड्रेस को बनाना बहुत आसान है। मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से ये ड्रेस और कैप बनाना बताया है, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, जिससे कि आप भी बहुत आसानी से ये ड्रेस और कैप बनाकर कान्हा जी को पहना सकते हैं। आप देख सकते हैं कैप भी कितनी खूबसूरत लग रही है और साथ में इसका लुक और भी ज़्यादा सुंदर लग रहा है। अगर आप ड्रेस से रिलेटेड या फिर वीडियो से रिलेटेड कोई नॉलेज चाहते हैं या फिर कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Aadi cultural world two six eight. साथ ही साथ मुझे फॉलो भी करें। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम ये बहुत ही खूबसूरत सी कान्हा जी की विंटर स्पेशल ड्रेस और कैप बनाना शुरू करते हैं। इसके पहले अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करिए, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। ड्रेस बनाने के लिए हमने पिंक और डार्क ग्रीन कलर का ऊन ले लिया है। पिंक वाला जो ऊन है ये मीडियम साइज़ का था, तो इसीलिए हमने इसको सिंगल रखा है। और जो ग्रीन वाला ऊन है ये बहुत ज़्यादा पतला था, तो इसीलिए हमने इसको डबल करके यूज़ किया है। और साथ ही साथ हमने ये दस नंबर की क्रोशिया ले ली है। तो चलिए अब हम ड्रेस बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखिए पिंक कलर का ऊन ले लेंगे और हमें इस तरीके से एक लूप बना लेना है। अब हमें लूप के अंदर से क्रोशिया को डालना है और हुक में ऊन को लेकर लूप में से निकाल लेना है। फिर इसको हम यहीं पे लॉक कर लेंगे। फिर देखिए हमें क्रोशिया में ऊन को लेना है और लूप में से निकाल लेना है, तो ये एक चेन बन गई। फिर से हम क्रोशिया में ऊन को लेंगे और लूप में से निकाल लेंगे, तो ये दूसरी चेन बन गई। इसी तरीके से हमें चेन बनाते जाना है। हमने टोटल 22 यानी कि 22 चेन्स बनाकर कंप्लीट कर लिया है। अब हमें दो चेन एक्स्ट्रा बनानी है, एक और ये दो। हमने जो दो चेन एक्स्ट्रा बनाई उसको छोड़कर तीसरी चेन में अब हम क्रोशिया को डालेंगे और उनको फंसाकर निकाल लेंगे। क्रोशिया में दो फंदे हुए तो हमें क्रोशिया में उनको लेकर दो फंदों से निकाल लेना है। ये सिंगल क्रोशिया बन गई। अब इसके बाद वाली चेन में भी देखिए हम क्रोशिया को डालेंगे, उनको फंसाकर निकाल लेंगे। दो फंदे हुए तो क्रोशिया में उनको लेकर हम दो फंदों से निकाल लेंगे, तो ये सिंगल क्रोशिया बन गई। इसी तरीके से हमें हर एक चेन में से एक एक बार सिंगल क्रोशिया बनाते हुए ये पूरी लाइन कंप्लीट कर लेनी है। पूरी लाइन कंप्लीट करने के बाद अब हमें इसको यहाँ से पलट लेना है और पलटकर हम तीन चेन बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। अब हमें देखिए क्रोशिया में ऊन को लेना है और जहाँ से हमने तीन चेन बनाई उसके बाद वाली चेन में हमें क्रोशिया को डालना है, ऊन को फंसाकर निकाल लेना है। अब क्रोशिया में तीन फंदे हुए तो हमें क्रोशिया में उनको लेकर दो फंदों से निकालना है। दो फंदे बचे तो अब हमें क्रोशिया में उनको लेकर बचे हुए दो फंदों से निकालना है।
तो इस तरीके से देखिए ये डबल क्रोशिया बन गई। फिर से हम क्रोशिया में ऊन को लेंगे और जहाँ से हमने डबल क्रोशिया बनाई उसके बाद वाली चेन में क्रोशिया को डालकर ऊन को फंसाकर हम निकाल लेंगे। तीन फंदे हुए तो अब हमें क्रोशिया में उनको लेकर दो फंदों से निकालना है। दो फंदे बचे तो अब हमें क्रोशिया में उनको लेकर बचे हुए दो फंदों से निकालना है। इसी तरीके से हमें हर एक चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बनाते हुए ये पूरी लाइन भी कंप्लीट कर लेनी है। हर एक चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बनाते हुए पूरी लाइन कंप्लीट करने के बाद अब हमें इसको पलट लेना है और पलट कर तीन चेन बनानी है, एक, दो और ये तीन। अब देखिए हमने ये जो तीन चेन बनाई है इसको भी हम एक डबल क्रोशिया ही मानेंगे। अब हमें क्रोशिया में उनको लेना है और इसके बाद वाली चेन में से हमें डबल क्रोशिया बना लेना है। तो इस तरीके से दो डबल क्रोशिया हो गई। अब इसके बाद वाली चेन में से भी हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो अब देखिए टोटल तीन डबल क्रोशिया हो गई, क्योंकि जो तीन चेन थी उसको भी हमने डबल क्रोशिया ही माना है। उसके आगे की दो चेन में हमने एक एक बार डबल क्रोशिया बनाया तो अब टोटल तीन डबल क्रोशिया हो गई हैं। अब इसके आगे की छः चेन हमें काउंट करके छोड़ देनी है, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। हमने छः चेन छोड़ दी, सातवीं चेन में हमें डबल क्रोशिया बनानी है। तो देखिए इस तरीके से ये कान्हा जी के लिए स्लीव्स बन गई है। अब इसके आगे की तीन चेन में हम एक एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो एक डबल क्रोशिया हमने पहले से बनाई है, तीन चेन में भी हम एक एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे तो टोटल चार डबल क्रोशिया हो जाएंगी बीच में। बीच में हमने देखिए चार डबल क्रोशिया बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब हमें फिर से छः चेन काउंट करके छोड़नी है, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। सातवीं चेन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस तरीके से देखिए ये कान्हा जी की दूसरी स्लीव्स भी बन गई है। अब इसके आगे दो चेन बची है तो उसमें से भी हमें एक एक बार डबल क्रोशिया बनाकर कंप्लीट कर लेना है। तो यहाँ पे भी टोटल तीन डबल क्रोशिया हो जाएंगी। जैसे कि देखिए हमने शुरू में भी यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया बनाई थी, वैसे ही हमें यहाँ से भी तीन डबल क्रोशिया कंप्लीट करनी थी। तो अब आप देख सकते हैं कान्हा जी के लिए दोनों स्लीव्स बनकर बिल्कुल तैयार है। जब भी हम कान्हा जी के लिए स्लीव बनाएंगे हमें ध्यान रखना है बहुत छोटी स्लीव हम नहीं बनाएंगे, क्योंकि अगर स्लीव छोटी होती है तो कान्हा जी को ड्रेस पहनाने में प्रॉब्लम होती है, इसीलिए हमें थोड़ी सी बड़ी स्लीव बनानी चाहिए। अब हम इसको पलट लेंगे और पलट कर तीन चेन बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। तीन चेन बनाने के बाद अब देखिए हमें यहाँ से लेकर के यहाँ लास्ट तक हर एक चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बनाते हुए पूरी लाइन कंप्लीट करनी है। हर एक चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बनाते हुए पूरी लाइन कंप्लीट करने के बाद अब देखिए कमर का शेप कुछ ऐसे आ जाएगा। अब हम घेर बनाएंगे, तो घेर बनाने के लिए हमें पहले तीन चेन बनानी है और इसके बाद वाली जो चेन है यहाँ पे हमें दो बार डबल क्रोशिया बनानी है। तो देखिए एक बार डबल क्रोशिया हमने बनाई है, अब इसी चेन में से हम एक बार डबल क्रोशिया और बना लेंगे।
तो इस तरीके से एक ही चेन में से दो डबल क्रोशिया हो गई। अब इसके बाद वाली चेन में से भी हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए ये एक बार और ये दो बार। ऐसे ही हर एक चेन में दो दो डबल क्रोशिया बनाते हुए हम पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे और इसके बाद एक लाइन और ऐसे ही बना लेंगे। यानी कि हर एक चेन में से दो दो डबल क्रोशिया बनाते हुए हमें टोटल दो लाइन कंप्लीट करनी है। हमने देखिए दो लाइन कंप्लीट कर ली है। अब घेर का लुक कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब यहाँ लास्ट में जो एक फंदा बचा है तो हमें इसको यहीं पे लॉक करना है। इसको हम पहले ऐसे ढीला कर लेंगे और ढीला करने के बाद जो बचा हुआ ऊन है इसको हमें इसमें से निकाल कर और यहीं पे टाइट करके एक्स्ट्रा ऊन कट कर लेना है। अब देखिए हमने ये ग्रीन कलर का ऊन ले लिया है और जहाँ से हमने ये ऊन लॉक किया था पिंक वाला, उसी चेन में हम क्रोशिया को डालकर ये ग्रीन वाला ऊन इसमें से निकाल लेंगे। अब हमें नॉट लगाकर इसको यहीं पे जॉइंट कर लेना है। ग्रीन कलर का ऊन जॉइंट करने के बाद अब देखिए जहाँ से हमने ऊन जॉइंट किया उसी चेन में क्रोशिया को डालकर हम ऊन को फंसा कर निकाल लेंगे और तीन चेन बनाएंगे। अब हमें देखिए इसके बाद वाली चेन में से फिर से दो बार डबल क्रोशिया बनानी है, ये एक बार और ये दूसरी बार। फिर से इसके बाद वाली चेन में से भी हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए ये एक बार और ये दूसरी बार। ऐसे ही हमें हर एक चेन में से दो दो डबल क्रोशिया बनाते हुए ये लास्ट लाइन भी कंप्लीट कर लेनी है। फिर घेर बनकर तैयार हो जाएगी। ग्रीन कलर के ऊन से हमने देखिए ये लास्ट लाइन बनाकर भी कंप्लीट कर ली है। अब आप देख सकते हैं घेर कितनी खूबसूरत लग रही है। लास्ट में जो एक फंदा बचा है तो हमें इसको भी यहीं पे लॉक कर लेना है। ऊन को लॉक करके हमने देखिए कट कर लिया है। अब जब हम ऐसे ड्रेस को मोड़ेंगे तो देखिए इसका शेप कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब हम इसमें लगाने के लिए डोरी बनाएंगे। डोरी बनाने के लिए हमने फिर से ग्रीन कलर का ऊन ले लिया है। ऐसे हम एक लूप बना लेंगे और लूप के अंदर क्रोशिया को डालकर ऊन को फंसाकर निकालकर लॉक कर लेंगे। अब हमें चेन बना लेनी है। ऐसे ही चेन बनाते हुए हमें एक लंबी सी डोरी बनाकर तैयार कर लेनी है। हमने देखिए डोरी बनाकर भी तैयार कर ली है। अब लास्ट में जो फंदा है हमें इसको ये भी यहीं पर लॉक करके और ऊन को कट कर देना है। अब हमें ड्रेस लेनी है और यहाँ सेंटर में देखिए जहाँ से हमने स्लीव बनाई है उसके नीचे वाली लाइन में हमें डोरी डालनी है। तो पहले हम देखिए पहली डबल क्रोशिया के बाद जो गैपिंग है उसमें से डोरी डालेंगे, फिर दो डबल क्रोशिया छोड़कर जो गैपिंग है उसमें से हम डोरी को ऐसे डालकर फिर से निकाल लेंगे। फिर हमें देखिए दो डबल क्रोशिया छोड़कर बीच में जो गैपिंग है वहाँ से डोरी डाल लेनी है। इसी तरीके से हम लास्ट तक डोरी डालेंगे। हमने देखिए डोरी डाल के कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ पीछे की तरफ से जो ये ओपन वाली साइड है तो यहाँ पर लगाने के लिए हमने देखिए ये टिप टैप बटन ले लिया है। इसको हम ऐसे ओपन कर लेंगे।
एक पीस हमें देखिए यहाँ पे लगा लेना है और जो दूसरा पीस है इसको हमें इधर की तरफ से लगा लेना है। फिर कान्हा जी को ड्रेस पहनाकर हम देखिए ऐसे टिप टैप बटन बंद कर देंगे और बीच में ये डोरी बांध देंगे। अगर आपके पास टिप टैप बटन नहीं हो तो आप इसकी जगह पे हुक या वेलक्रो भी लगा सकते हैं। ड्रेस कंप्लीट हो गई है। अब हम कान्हा जी के लिए कैप बनाएंगे। कैप बनाने के लिए हमें सबसे पहले छः चेन बना लेनी है। देखिए हम लूप बनाकर और ऐसे ऊन को निकाल कर लॉक करेंगे। अब हमें चेन बनानी है। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। हमने छः चेन बना ली। अब यहाँ से जो एक्स्ट्रा ऊन है इसको हम कट करके निकालेंगे। अब देखिए ये जो पहली वाली चेन है हमें इसमें डालना है क्रोशिया को और ऊन को फंसाकर इसमें से निकाल लेना है। अब क्रोशिया में दो फंदे हो गए तो इस वाले फंदे को हम इसमें से निकाल कर ऐसे स्लिप स्टिच लगाएंगे जिससे कि ये लॉक हो जाएगा और आप देख सकते हैं बीच में एक होल की तरह ऐसे बन जाएगा। अब हमें तीन चेन बनानी है, एक, दो और ये तीन। तीन चेन बनाने के बाद अब हमें क्रोशिया में उनको लेना है और देखिए ये जो होल की तरह है इसमें से हम क्रोशिया को डालकर उनको फंसा कर निकाल कर ऐसे डबल क्रोशिया बना लेंगे। फिर से हमें देखिए इसी होल में से ऐसे डबल क्रोशिया बना लेनी है। ऐसे हम टोटल सोलह यानी कि सिक्सटीन डबल क्रोशिया बनाकर कंप्लीट करेंगे। सोलह डबल क्रोशिया बनाकर कंप्लीट करने के बाद अब देखिए हम इसको लास्ट में स्लिप स्टिच लगाएंगे। तो ये जो शुरू में हमने तीन चेन बनाई थी ना, उसकी पहली वाली चेन में क्रोशिया को डालकर हम उनको फंसाकर इसमें से निकाल लेंगे। दो फंदे हो गए फिर से क्रोशिया में, तो इस फंदे को हम इसमें से निकाल कर ऐसे स्लिप स्टिच लगाकर जॉइंट कर लेंगे। अब देखिए ये बिल्कुल परफेक्ट गोल शेप में आ जाएगा। अब हमें दो चेन बनानी है, एक और ये दो। अब इसके बाद वाली चेन में हमें क्रोशिया को डालना है और ऊन को फंसाकर निकाल लेना है। क्रोशिया में दो फंदे हुए तो क्रोशिया में ऊन को लेकर हम दो फंदों से निकाल लेंगे। तो ये सिंगल क्रोशिया बन गई। अब इसके बाद वाली चेन में भी देखिए हमें क्रोशिया को डालना है, उनको फंसाकर निकाल लेना है। दो फंदे हुए तो क्रोशिया में उनको लेकर हम दो फंदों से निकाल लेंगे। इसी तरीके से हमें हर एक चेन में एक एक बार सिंगल क्रोशिया बनाते हुए पूरी लाइन कंप्लीट करनी है। हर एक चेन में एक एक बार सिंगल क्रोशिया बनाते हुए पूरी लाइन कंप्लीट करने के बाद अब आप देख सकते हैं इसमें इस तरीके से गहराई की तरह आ जाएगी जैसे कैप में होती है। अब हम इसको भी स्लिप स्टिच लगाएंगे लास्ट में। तो देखिए जो शुरू में दो चेन थी उसकी पहली वाली चेन में से ऐसे उनको निकाल कर हम ऐसे स्लिप स्टिच लगा लेंगे। फिर से हमें दो चेन बनानी है और ऐसे ही हर एक चेन में से एक एक बार सिंगल क्रोशिया बनाएंगे हम और लास्ट में स्लिप स्टिच लगा देंगे। इसी तरीके से हमें टोटल दो लाइन बनानी है। हर एक चेन में सिंगल क्रोशिया बनाते हुए हमने देखिए दो लाइन और बनाकर कंप्लीट कर लिया है। अब कैप बनकर बिल्कुल तैयार है। लास्ट का जो फंदा है हमें इसको यहीं पे लॉक करके एक्स्ट्रा ऊन कट कर लेना है। लॉक करने के बाद अब देखिए कैप भी कंप्लीट हो गई है बनकर। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे laddu gopal जी के लिए बहुत ही खूबसूरत सी न्यू डिज़ाइन की विंटर स्पेशल ड्रेस बनकर बिल्कुल तैयार है और इसको बनाना भी बहुत आसान है। तो अगर आपको मेरी बनाई हुई ये ड्रेस अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करें जिससे मेरे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you.